बिहार के लोक आस्था का पर्व छठ व्रत, क्या आपको पता है इसकी शुरुआत कैसे हुई थी? क्या आपको पता है कि समस्तीपुर में एक ऐसा जगह भी है जहां पे द्रौपदी ने आके छठ किया था? क्या आपको पता है कि सबसे पहले इस व्रत को किसने किया था? ये सब कुछ आपको बताऊंगा मैं, लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम है रजत और आप Janta Junction देख रहे हैं। आपको बता दूं कि जब भी छठ की बात होती है तो हम तमाम बिहारी जो है वो एकदम इमोशनल हो जाते हैं, क्योंकि छठ हमारा महापर्व है। आपने देखा भी होगा कि एकदम दूसरे राज्यों से भी जो बिहारी वहां पे बसे हुए हैं वो छठ पर्व के मौके पे बिहार जरूर आते हैं। लेकिन छठ के बारे में पूरी जानकारी क्या है, किस तरीके से इसका शुरुआत हुआ था और किसने किसने सबसे पहले इसको किया था, ये सब कुछ आपको बताऊंगा। मैं आपको बता दूं कि पौराणिक मान्यताओं के अनुसार सबसे पहले इस व्रत को Mata Sita ने किया था। उसके बाद रामायण काल के बाद अगर बात द्वापर काल की की जाए तो इस व्रत को सूर्यपुत्र Karn ने भी किया था। Karn जो कि सूर्य भगवान का बहुत बड़ा उपासक था, उसने इस व्रत को शुरू किया था। उसके बाद की अगर बात की जाए तो द्रौपदी ने भी इस व्रत को किया और द्रौपदी ने इस व्रत को समस्तीपुर में किया। अब समस्तीपुर का क्या कनेक्शन है ये आपको बता देता हूं इस व्रत से। तो बात उस वक्त की है जब जुआ में सब कुछ हार गए थे पांडव अपना, वो लाक्षागृह में आके रह रहे थे। और मैं आपको ये भी बता दूं कि दलसिंह सराय एक समस्तीपुर में जगह है और वहीं पे वो लाक्षागृह था जहां पे पांचों पांडव रह रहे थे। लेकिन दुर्योधन ने एक बड़ा ही क्रूर एक नीति बनाई और उसने सोचा कि क्यों ना रात के अंधेरे में इस घर में आग लगा दी जाए। ऐसा होता भी है, उस घर में आग लगा भी दिया जाता है, लेकिन जैसे तैसे करके सुरंग के रास्ते पांडव जो है उस घर को छोड़ के बाहर निकल जाते हैं। और वो जो निकलते हैं जहां, उस जगह का नाम है देवखाल चौड़। अगर देवखाल चौक चौड़ के बारे में बात करें तो यही वो जगह है जहां पे द्रौपदी ने छठ व्रत किया था। मैं आपको बता दूं कि समस्तीपुर के उजियारपुर प्रखंड में भगवानपुर कमला गांव में ये देवखाल चौर है और देवखाल चौर जो है वो 5000 से अधिक एकड़ जमीन में फैला हुआ है। इस चौर की अगर आप कहानी जानेंगे तो इस चौर का पानी कभी नहीं सूखता और ये एक मान्यता मानी जाती है कि द्रौपदी ने जब से यहाँ पे छठ व्रत किया उसके बाद इस चौर का पानी कभी सूखता ही नहीं है। आज भी लोग वहां बड़े हर्षोल्लास के साथ छठ व्रत करते हैं और आज भी जब आप उस चौर पे जाइएगा तो देखिएगा कि वो जो एक पौराणिक मान्यता है उसको समेटे हुए वो चौर जो है आज भी किस तरीके से बह रहा है। मैं आपको बता दूं, छठ व्रत बिहारियों के लिए जो है एक इमोशन का प्रतीक माना जाता है। आपने ये भी देखा होगा कि वो बिहारी जो साल भर दूसरे राज्यों में या फिर दूसरे देशों में रहते हैं वो इस छठ पर्व में जरूर अपने गांव वापस आते हैं और बड़े ही धूमधाम के साथ आस्था के इस महापर्व को मनाते भी हैं, जीते भी हैं, ठेकुआ, नारियल, ईख ये सब खाते हैं और साथ ही साथ इस व्रत को जो है वो बड़े अच्छे तरीके से एंजॉय भी करते हैं। लेकिन छठ की ये कहानी क्या आपको पता थी कि आखिरकार छठ की शुरुआत कैसे हुई? आपको समस्तीपुर में किस तरीके से छठ शुरू हुआ, द्रौपदी ने क्यों छठ व्रत किया, सीता माता ने सबसे पहले कैसे मुंगेर में इस व्रत को किया, ये कहानी मैं आपको इसलिए बताया ताकि एक बिहारी होने के नाते हमें ये पता होना चाहिए कि आखिरकार छठ किस तरीके से शुरू हुआ था। बाकी इस कहानी को लेके, इस मान्यता और इस अवधारणा को लेके आप क्या सोचते हैं, आपके जहन में क्या कुछ चल रहा है, कृपया कमेंट कीजिए और अपना विचार हम तक पहुंचा दीजिए। बाकी आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।